सब्जियों के दाम आसमान छू रहे हैं और टमाटर सौ रुपए के ऊपर हो चुका है और जिस तरह से कहे पटल हो, भिंडी हो, करेला हो, सब्जियों के दाम तो आसमान छू ही रहे हैं और ऊपर से अब खाने पीने की चीज़ों का भी दाम बढ़ रहा है। दाल की बात करें तो दाल करीबन जो 100, 110 और 120 रुपए किलो हुआ करता था, अब 180 और 200 रुपए किलो हो चुका है। जीरा बिना दाल के छौंकने से जीरा नहीं होता है, दो सौ रुपए किलो का जीरा सीधा आठ सौ रुपये किलो हो चुका है। और महंगाई का असर कितना दिख रहा है, देखिए जनरल स्टोर में जब पहुंचते हैं तो लोगों के पास क्या खरीदे क्या नहीं खरीदे ये सोचने के लिए मजबूर कर दिया रहा है, क्योंकि जिस तरह से महंगाई आसमान में छू रही है, महंगाई लगातार बढ़ते जा रही है। दुकानों में जहां पे करीबन सैकड़ों की संख्या में भीड़ हुआ करता था, अब ग्राहक धीरे धीरे नदारत है। फेस्टिवल का दिन है, त्यौहार का दिन है, लेकिन खरीदारी के नाम पे कुछ भी नहीं है। और देखिए अरहर का दाल है एक सौ बीस रुपये जो बिकता था, अब एक सौ अस्सी रुपये किलो हो चुका है। जीरा की जैसे बात करें और खाने पीने की सारी चीज़ों का धीरे धीरे चावल हो चुका, चने की दाल की बात करें, जिस तरह से यहाँ पे मूंग है, मसूर है और जिस तरह हल्दी है, सभी की चीज़ों के दाम बढ़ते रहे और आसमान छूते जा रहे हैं। हमारे साथ में दुकानदार हैं, इन्हीं से जानते हैं कि एक महीने के अंदर कितना दाम बढ़ा है और किस किस चीज़ों का दाम कितना बढ़ा है। क्या कहेंगे, जो ग्राहकों की भीड़ होती थी क्या वैसे रह गया भीड़?
नहीं वैसा नहीं रहेगा भैया जो दाल चावल जो डेली यूज़ में चाहिए एक सौ बीस रुपया किलो था आज एक सौ सत्तर रुपया किलो है। जीरा आठ सौ रुपया किलो है। जो एक महीना पहले तीन सौ रुपया था चार सौ रुपया था आज आठ सौ रुपया हो गया।
पहले कितना था एक महीना पहले कितना था?
लाल मिर्चा ढाई सौ रुपया हम लोग बेचते थे छः महीना पहले आज चार सौ बीस रुपया बेच रहे हैं। अच्छा महंगाई चरम सीमा पे है।
तेल के दाम पे देखे, जैसे घी है, रिफाइन तेल है, सारी चीज़ है, सरसों के तेल है, तो ये सब चीज़ों के कितने दाम बढ़ते हैं?
ये सब अब चीज़ अभी नॉर्मल चल रहे हैं, लेकिन बाकी सब छोड़ के सब महंगा, तेल छोड़ के सब महंगा है अभी।
सब महंगा हो गया,
बिस्कुट ले लीजिए, साबुन ले लीजिए, दाम बढ़ गए, वज़न भी कम हो गए है।
दाम भी बढ़ गए और वजन भी कम हो गए। देखिए किस तरह से दुकान में जो लोग पहुंचे हैं, वाकई कह सकते हैं कि हर कोई यहाँ पे अब खरीदने के लिए मजबूर है। क्या खरीदने आए हैं पहले आप बताइए।
हम खरीदने के लिए आए थे सरसों तेल। सरसों तेल का भाव कुछ डाउन हुआ है। अरहर दाल का भाव पूछे तो हो गया डबल एक सौ बीस से एक सौ अस्सी हो गया है। रही बात महंगाई की तो मैं जो यहाँ की सरकार है, प्रधानमंत्री और जो अपने क्या बोलते हैं जितने मुख्यमंत्री से तो नहीं सवाल करेंगे, ये तो सेंटर की गवर्नमेंट वहीं से सब इसका समय निर्धारण होता है कि इस तरह से बाज़ार का व्यवस्था क्या बनाया जाए, उसी को फॉलो सभी राज्य गवर्नमेंट करती हैं।
मुख्यमंत्री से।
तो ये महंगाई जो बढ़ रही है, जो हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी गैस सिलेंडर गरीबों के बीच वितरण किए कि चूल्हा नहीं फूकना पड़ेगा, आँख से आंसू नहीं आएगा, गैस पर आप लोग खाना बनाइए, वो गैस सिलेंडर का दाम आज साढ़े ग्यारह सौ रुपया हो गया है। तो एक गरीब और मीडियम वर्ग के लिए कितना हद तक सही है।
बिस्कुट है, जैसे देखिए बिस्कुट है, सुबह लोग उठते हैं, नाश्ता करते हैं, उसके बाद भी खाने पीने की चीज़ें, चावल है, दाल है, दिनचर्या की जो चीज़ें हैं, आटा है, सभी के दाम बढ़ गए। अब कैसे मैनेज कर पा रहे हैं जो आपका इनकम है, परिवार कैसे चला पा रहा है? बड़ा मुश्किल हो पा रहा है या सामानों में कटौती कर रहे हैं कि नहीं अब थोड़ा लेके जाएंगे घर में?
कोरोना के बाद से बाज़ार तो उठा नहीं, आमदनी सबों के पास कम है और जो महंगाई है इसका मार गरीब और मीडियम वर्ग के लोग इसका महसूस कर रहे हैं और लोग परेशान हैं। दुकानदार इस तरह से दुकान खोल कर सुबह से बैठे रहते हैं, एकदम गाहकी आए आए, कोई गाहकी भी नहीं आता है। कस्टमर कहाँ से आएगा? पैसा रहेगा तब ना आएगा बाज़ार में।
वाकई देखिए कि यहाँ पे जो दुकानों में भीड़ हुआ करता था, चचा बड़ा एकदम चिंतित दिख रहे हैं, लग रहा है कि पसीना निकल रहा है सामान देख के।
हाँ
बजट गड़बड़ा रहा है।
महंगाई तो बहुत तगड़ा है। ये गैस का नाम सुन कर के तो और बीमारी हो गया है हम लोगों को, समझे कि नहीं? ये दिन पर दिन गैस का दाम नीचे जाना चाहिए तो और ऊपर। पहले चार सौ रुपये था गैस, अब अभी जो है वो बारह साढ़े ग्यारह सौ रुपया हो गया। तो बताइए हम हैं?
क्या खरीदने आए हैं आज? क्या खरीदने आए हैं आप यहाँ पे?
अभी तो आए हैं हमें दालें खरीदने के लिए, तो समझिए जे वो डेढ़ सौ रुपये किलो हो गया है, एक सौ सत्तर रुपये किलो हो गया है।
तो क्या लग रहा है कि अब जो खरीदेंगे फिर नहीं या कम खरीदेंगे?
अब लग रहा है जब दाल कहाँ से खरीदेंगे, पैसे नहीं है इतना तो कहाँ से खरीदेंगे? हैं, एक सौ बीस रुपये तो लेकर चलबे किए है।
एक सौ बीस रुपया। तो अब लग रहा है बजट चचा गड़बड़ा रहा है, कैसे चलेगा आखिर परिवार? इस तरह की महंगाई रहेगी। देखिए सब्जियों के दाम आसमान छू रहे हैं।
इस पर तो इस पर तो प्रधानमंत्री सोचेंगे जो कैसे गरीबों को कैसे जिलाएंगे, आकि गरीबों को मुआएंगे, इस पर तो प्रधानमंत्री को सोचना होगा।
अब क्या लग रहा है कि जो बीच के जो बिचौलिए हैं भैया, जिस तरह से देखें कि जो बिचौलिए हैं, आ, सामान की जमाखोरी होता है, हम देख रहे हैं सब्जियों में देख रहे हैं, टमाटर का हर साल स्थिति है, और चावल की बात करें, दाल है, आटा है, जीरा जैसे देखिए तीन सौ से सीधा आठ सौ रुपये किलो पहुंच गया, बिस्कुट है, लोग सुबह नाश्ता करते हैं, ब्रेड है, बटर है, दूध के भी दाम बढ़ते जा रहे हैं। तो क्या कहेंगे, कैसे चल पाएगा अब ये परिवार और कैसे चला पाएंगे अपने घरों को?
किसी तरह कटौती करके चला रहे हैं, चल इसको चलाना नहीं कहेंगे, बस चलाए जा रहे हैं, कम बेसी जो भी हो किया जा रहा है, लेकिन महंगाई पर कोई रोक नहीं हो रही है इन लोगों की, कोई रोक नहीं हो रही है।
कोई रोक नहीं हो।
यही स्मृति ईरानी कुछ साल पहले बोली थी, साढ़े पाँच सौ सिलेंडर आया था तो मनमोहन जी को चूड़ियाँ भेज रही थी, तो आज हम मैं उनसे ही पूछना चाहता हूँ कि आज किसको चूड़ियाँ भेजेंगी? ग्यारह सौ पचास रुपया हो गया है, तो आज भी तो किसी को चूड़ी भेजना चाहिए। जब वो साढ़े पाँच सौ में चूड़ी भेज रही थी तो आज भी तो भेजना चाहिए उनको, इस पर तो कुछ तो बोलना चाहिए। वो कहाँ गई आज? आज उनकी आवाज़ कहाँ गई? पूरी रोड पे थोड़ा सा दूध का दाम बढ़ा था, पूरा रोड पर दूध और सिलेंडर सब गिरा दिए थे लोग, आज कहाँ गए वो लोग?
सरकार को पहल करना चाहिए, लोगों पे कैसे विराम लगे, महंगाई पे कंट्रोल करने की जरूरत है।
दम एकदम दम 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 सरकार को इस पर तो बहुत ज़रूरी है देना ही, क्या वही कुछ कर सकते हैं, हम लोग क्या कर सकते हैं? हम लोग तो मर रहे हैं।
वाकई देखें कि जिस तरह से कह रहे हैं, देखिए दुकानदार हैं, कुछ कहना चाहते हैं भैया, क्या कहेंगे?
तीन महीना में सर जी ब्रेड का दाम चौबीस रुपया से लेके छत्तीस रुपया हो गया है। ये देखिए चौबीस रुपया चीज़ लगती है कम, लेकिन चौबीस का चीज़ छत्तीस रुपया हो गया है। कहाँ से लाएगा आदमी? पैसा नहीं है बाजार में जी।
तो क्या लग रहा है जो आपकी दुकान की जो बिक्री थी उस पर घटी है कैसे?
हंड्रेड परसेंट घटी है सर जी, हंड्रेड परसेंट घटी है। पैसा बिना कहाँ से आदमी दुकानदारी करेगा? यहाँ पे महाजन सब टाइट हो गए हैं, बिना पैसा का कोई माल नहीं है और पैसा बाजार में है नहीं।
वाकई देखिए पैसा बाजार में है नहीं और किस तरह से जो दाम बढ़ते जा रहे हैं लगातार। हम यदि यहाँ पे धनिया की बात करें, मिर्चा की बात करें, हल्दी की बात करें, तो सभी चीज़ों के दाम बढ़ते जा रहे हैं। और जिस तरह से कहें कि जो रहर का दाल है, चने का दाल है, वाकई आसमान छू रहा है। और जो 120 रुपए किलो दाल हुआ करता था, अब 180 रुपए और 200 रुपए केजी बिक रहा है। लोगों को ये समझ में नहीं पा रहा है कि ऐसी महंगाई बढ़ते रहेगी तो वाकई अपने परिवार का पालन पोषण कैसे कर सकेंगे। दूसरी तरफ सब्जियों के दाम में इजाफा हो रहा है और अब दाल, चावल, आटे का भी दाम बढ़ रहा है, तो अब परिवार चला पाना बड़ा मुश्किल है। कैमरामैन विनोद के साथ मनोज पांडे, News 24 कोलकाता।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.